इस वीडियो में जो question हम देख रहे हैं वो है class 8 exercise number 1.1 का question number 2 ठीक है जो इस तरह से write the additive inverse of the following the first है 2 upon 8 किसी चीज़ का additive inverse additive inverse क्या होता है अगर a है या a upon b है तो इसका additive inverse होता है minus का a upon b तो अगर हम इसको भी देखें तो इसका additive inverse क्या होगा हम लिखें additive inverse of 2 upon 8 is कितना होगा वो हो जाएगा minus का 2 upon 8 सिर्फ क्या होगा साइन बदल जाएगा ठीक है ऐसे ही अगर इसका second question देखें तो second question है इसका माइनस का 5 upon 9 तो अगर इसका additive inverse हमें निकालना है तो जाएगा additive inverse of of minus 5 upon 9 क्या होना चाहिए यह है पहले तो हमें साइन ले ले माइनस और फिर इसे लिखें माइनस 5 upon 9 और अब इसे solve करें तो क्या हो जाएगा इसका माइनस माइनस प्लस तो यह क्या बन गया 5 upon 9 तो अगर यह माइनस में होगा तो इसका अंसर अपने आप ही अपको प्लस में ही मिलेगा ओके तो थर्ड देखें इसका अब अगर हम थर्ड की बात करें तो थर्ड इसका माइनस का इस सीक्सपाञ्ण ers 5 टीक है लें एडिटिव इंवर्ण साबst ओर आ ऑ मासे तो माइनस इस खाव फाईफ आप क्या करेंगे पहले तो आप ने माइनस लिए पिर पूरा यह रख दो माइनस माइनस आप इसको देखें तो क्या हो जाता है एक माइनस से माइनस वैसे भी cancel हो जाएगा बच्चे का कैसे भी है माइनस का 6 अपॉन 5 तो यह इसका एडिटिव इन्वर्स हो गया ओके अब इसका फॉर्थ देखते हैं पॉर्थ जो है वह है टू अपॉन माइनस नाइन फिर करें क्या हो जाएगा एडिटिव इन्वर्स अव अख माइनस जो टू अपॉन नाइन क्या आजयाँ विक्वल टू पर्ली माइनस लिया फिर आपने यह लिखा टू अपॉन माइनस का 9 प्लस हो जाता है तो जाएगा प्लस का 2 अपान 9 ओके और फिर इसका लास्ट पार्ट 5 फिफ्ट जो है वो है 19 अपान माइनस 6 तब करें एडिटिव इनवर्स और इनवर्स और इस 19 अपान माइनस 6 इस इक्वल टू तो क्या करेंगे पहले एक साइन लिलो माइनस फिन 19 अपान माइनस 6 अब यह माइनस माइनस यह तो प्लस हो गया तो हो गया 19 सिर्फ प्लस का 19 अपान इस तो यह था इसका सेकंड कुश्शंट में पांच पार्ट है और हमने से पांचों सॉल्व कर दिए ओके झाल कि अपान झाल कि एक सकते हैं यह झाल कि झाल कि वी उला है हो यह पार सुल्शंट मेंच का 20 अपान